Hello friends, welcome to my TET class. Friends, आज हम देखेंगे हिंदी प्रैक्टिस सेट पाँच। इससे पीछे हम चार प्रैक्टिस सेट देख चुके हैं। जिन लोगों ने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है, वो लोग वहां से जाके उसे एक बार ज़रूर देख ले। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने टोटल 20 प्रश्नों को लिया है जो आपके एग्जाम के लिए से इंपॉर्टेंट है, और कुछ प्रश्न ऐसे भी हैं इसमें जो आपके पीछे बीते हुए एग्जामों में आए हुए प्रश्न हैं। तो यहाँ पे देखिए, हमने पहला प्रश्न लिया है कि भूतकाल के कितने भेद होते हैं। वैसे समान रूप में हम तो तीन काल देखते हैं, भूत, भविष्य और वर्तमान। इनके अंतर्गत भी कुछ होते हैं जो अलग-अलग हैं। भूतकाल के कितने भेद होते हैं ये आपको बताना है। तो भूतकाल के छह भेद होते हैं। कौन-कौन से वो छह वो भेद होते हैं? ऑप्शन तीन देखिए यहाँ पे सही होगा। वो छह वो भेद कौन-कौन से मैं आपको नाम बता देती हूँ। सामान्य भूतकाल, आसन्न भूतकाल, पूर्ण भूतकाल, अपूर्ण भूतकाल, संदिग्ध भूतकाल और लास्ट आपका हेतु हेतु मद भूतकाल। ये आपके भूतकाल के भेद है। वहीं पे अगर हम बात करें वर्तमान काल की, वर्तमान काल के पांच भेद होते हैं। वहीं हम भविष्य काल की बात करें तो उसके कुल तीन भेद होते हैं। अगला प्रश्न देखिए, दूसरा प्रश्न है कि मृग तृष्णा का तात्पर्य क्या है। मृग मिस होता है हिरण, तृष्णा मिस होता है प्यास। जब बालू की चमक को देखकर हिरण उसे पानी समझ लेता और पानी की चाह में भटकता है तो ये कहलाता है आपका मृग तृष्णा, यानी कि बालू वहां पे उसे भ्रम में डाल देता है पानी होने की। तो ऑप्शन देखिए, देर से लगी हुई प्यास का एहसास है मृग तृष्णा, या फिर किसी के फंसाने का षड्यंत्र है, या फिर दूर से आकर्षित करने वाली वस्तु का भ्रम है, या फिर हिरणों की प्यास का सामूहिक नाम है। तो हमने अभी कहा ना कि जो बालू में एक चमक बनती है वो भ्रम पैदा करती है कि वो पानी है, तो ये भ्रम बनाता है। तो ऑप्शन तीन देखिए, दूर से आकर्षित करने वाली वस्तु का ये एक भ्रम होता है। ऑप्शन तीन आपका सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि पर्वत के पास की भूमि को क्या कहते हैं। तो पर्वत के पास की भूमि को उपत्यका, ऑप्शन दो आपका यहाँ पे सही है, उपत्यका कहते हैं। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है कि निम्नलिखित में भविष्य काल बताइए। इसमें चार ऑप्शन है, आपको पढ़कर ये बताना कि कौन सा भविष्य काल का है। प्रश्न देखिए, ऑप्शंस देखिए आपके, मैं आपकी प्रतीक्षा करूंगा, तो ये भविष्य के लिए बता रहे हैं ना, तो ये हो सकता है। अगला देखिए, मैं पुस्तक पढ़ने वाला था, था थे थी किसमें चला जाता है, भूत में, इसलिए ये गलत हो गया। मैं आपका आभारी हूँ, ये वर्तमान को दिखा रहा है, इसलिए ये भी गलत। तीसरा है, मैंने एक पेड़ काट लिया, ये वर्तमान में ही हुआ है लेकिन जस्ट अभी हुआ है, लेकिन किसको दिखा रहा है, ये वर्तमान को दिखा रहा है, इसलिए ये भी गलत। कौन सा सही होगा? ऑप्शन एक आपका सही होगा कि मैं आपकी प्रतीक्षा करूंगा, ये भविष्य काल को दिखा रहा है, इसलिए ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, काली घटा का घमंड घटा में अलंकार है, कौन सा अलंकार है आपको ये बताना है। काली घटा, काली घटा यानी काले बादलों की तरफ इशारा कर रहा है घटा शब्द, और घमंड घटा यानी कि जो घमंड है उसका कम होना। यहाँ पे घटा शब्द देखिए दो बार आया है और दोनों का अर्थ अलग अलग है, इसलिए कौन सा अलंकार होगा, यमक अलंकार होगा। ऑप्शन एक आपका सही है। यहाँ पे काली घटा, काली घटा घटा शब्द बादलों के लिए आ रहा है, वहीं पे घमंड घटा, घटा यानी कि कम होने के लिए प्रयोग हो रहा है, तो यहाँ पे कौन सा अलंकार हुआ, यमक अलंकार। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सोह करे भौहन ही हंसे दैन कहे नटी जाए। आपको बताना है कि यहाँ पे कौन सा रस है, श्रृंगार रस है, वीर रस है, हास्य रस और करुण रस। तो वीर रस और करुण रस तो ये तो आपको दिखाई ही नहीं दे रहा होगा यहाँ पे। अब भ्रम आता है श्रृंगार रस या हास्य रस, तो यहाँ पे देखिए हंसी की कंडीशन नहीं बन रही, हालांकि ठिठोली हो रही है लेकिन हंसी नहीं हो रही, इसलिए यहाँ पे कौन सा रस है, यहाँ पे श्रृंगार रस है। ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही हुआ। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पर है, निम्न में से किस वाक्य में विशेषण का प्रयोग हुआ है। विशेषण जो किसी वस्तु की विशेषता को दिखाता है। राम जाता है, कोई विशेषता नहीं नजर आ रही है यहाँ पर। सीता फल खाती है, कोई विशेषता नहीं नजर आ रही है। मेरी गाय काली है, मेरी गाय तो है लेकिन उसकी विशेषता क्या है कि वो काली है, इसलिए ये ऑप्शन सही होगा, लेकिन चारों ऑप्शन पढ़ने के बाद ही उत्तर को सेलेक्ट कीजिएगा। चौथा है, जल्दी उठना स्वास्थ्यवर्धक होता है, होता है लेकिन यहाँ पे कहीं विशेषता नहीं दिखाई दे रही, इसलिए कौन सा ऑप्शन सही आ रहा है, मेरी गाय काली, ऑप्शन तीन आपका यहाँ पे सही है। जो काली शब्द है ना, यही क्या है, विशेषण है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, बालक की प्रारंभिक शिक्षा उसकी मातृभाषा में दी जाए, यह किसने कहा था? ये किसके सेंटेंस है आपको ये बताना है, किलपैट्रिक, गांधी, वाटसन या थॉर्नडाइक। तो ये शब्द थे गांधी जी के कि बच्चों की जो प्रारंभिक शिक्षा होती है उसे उसकी मातृभाषा में दी जानी चाहिए। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पे, नाटक शिक्षण में कक्षाभिनय प्रणाली के प्रयोग से क्या होगा आपको ये बताना है। यानी कि नाटक शिक्षण पढ़ा रहे हैं तो उसमें अभिनय की प्रक्रिया आती है, तो ये अभिनय की प्रक्रिया कौन सी सीख देती है ये आपको यहाँ पे छांटना है। बच्चों पर विपरीत प्रभाव पड़ता है, या फिर शिक्षक एवं बच्चों का समय व्यर्थ होता है, या फिर पात्र अनुसार बच्चों में अभिनय से सीखने की प्रक्रिया में तेजी आती है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए कक्षा नाट स्कूलों में नाटक विधि से भी पढ़ाया जाता है। क्यों पढ़ाया जाता है? क्योंकि बच्चा अभिनय के माध्यम से बहुत ज़्यादा ही और तेजी से सीख लेता है, इसलिए ऑप्शन तीन आपका यहाँ पे सही हुआ। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पे, शब्द का अर्थ स्पष्ट करने हेतु कौन सा तरीका उपयुक्त होगा? आपको ये बताना है। वाक्य प्रयोग सही होगा, किसी शब्द का अर्थ आपको बताना है तो आप वाक्य प्रयोग करेंगे या उससे चित्र निर्माण करेंगे, उसका संधि विच्छेद करेंगे या व्याख्यान करेंगे। देखिए कुछ शब्द ऐसे होते हैं, कुछ क्या लगभग सभी शब्द ऐसे होते हैं जिनको अगर हम वाक्य में डाल देते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है। तो यहाँ से ऑप्शन एक आपका सही होगा कि किसी शब्द के अर्थ को बताने के लिए उसका वाक्य प्रयोग सबसे उपयुक्त होता है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पे शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। शुद्ध वर्तनी का कौन सा शब्द है आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। और पढ़ेंगे तो लगभग सारे शब्द आपको बोलने में एक जैसे होंगे। यहाँ पे आपको मात्राओं का विशेष ध्यान देना है। तो यहाँ पे ऑप्शन तीन देखिए, आशीर्वाद। हम ज्यादातर क्या होता है आशीर्वाद को पहले वाला जो रूप देखना ये इसकी तरह लिख देते हैं, लेकिन क्या होता है ये गलत होता है। यहाँ पे सही कौन सा होगा? ऑप्शन तीन सही होगा कि आशीर्वाद यहाँ पे आपका सही वर्जन है। अगला देखिए, अगला प्रश्न है कि छत से ईंट गिरी वाक्य में कौन सा कारक है? आपको कारक बताना है। अपादान कारक है, संबंध कारक, अधिकरण कारक या संप्रदान कारक। जब कोई वस्तु कहीं से अलग होती है तो वो कौन सा कारक होता है? अपादान कारक। इसलिए ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही हुआ। पत्ते, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, ये भी इसी तरह का आ जाएगा। अगला देखिए, अगला यहाँ यहाँ पर जो अच्छे कुल में उत्पन्न हुआ हो, आपको एक शब्द बताना है इसके लिए। जो अच्छे कुल में उत्पन्न हुआ उसे क्या कहते हैं? उसे कुलीन कहते हैं। उच्च धनी समृद्ध नहीं वरन क्या कहते हैं? ऑप्शन दो देखिए, कुलीन कहते हैं, जो उच्च कुल में उत्पन्न हुआ है। अगला प्रश्न देखिए, दाता शब्द का स्त्रीलिंग शब्द क्या होगा? दाता, दाती, दात्री, दात्र या धात्री। तो दाता का स्त्रीलिंग शब्द होता है दाती। ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही हुआ। ज्यादातर लोग दात्री समझ लेंगे लेकिन वो गलत होगा। सही क्या होगा? दाती। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाले के लिए एक शब्द आपको बताना है। तो क्या होता है? गुरुकुल प्रतिमा, अंतेवासी, छात्रावासी या आश्रमवासी। तो गुरु के नजदीक रहने पे वो अंत में रहता है, अंत यानी कि गुरु के समीप रहता है तो उसको क्या कहते हैं? अंतेवासी। ऑप्शन दो आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पर खड़ी बोली में रचित प्रथम महाकाव्य है, यानी कि खड़ी बोली में जो प्रथम महाकाव्य है वो आपको सेलेक्ट करना है। तो कौन सी है? कामायनी है, प्रिय प्रवास, साकेत या आत्मजयी। तो यहाँ पे खड़ी बोली की जो प्रथम महाकाव्य है वो प्रिय प्रवास है। ऑप्शन दो आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा शब्द अमात्रिक है? अमात्रिक में होता है जो बिना मात्रा के शब्द है। तो आप जान चुके होंगे कारखाना में मात्रा है, कलरव में मात्रा नहीं है, चहचहाना में भी मात्रा है, वहीं अमिताभ में भी आपके मात्रा है। तो कौन सा ऑप्शन सही हुआ? ऑप्शन दो आपका यहाँ पे सही होगा, क्योंकि ये शब्द क्या है? अमात्रिक, इसमें कोई मात्रा प्रयोग नहीं की गई है। अगला प्रश्न देखिए, यामा किसकी कृतियों का संग्रह है? सुभद्रा कुमारी चौहान का, दिनकर जी का, महादेवी वर्मा का या फिर प्रभा खेतान का? तो यामा महादेवी वर्मा के कृतियों का संग्रह है। ऑप्शन तीन आपका यहाँ पे सही हुआ। बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि अक्सर एग्जाम में ये पूछा जाता है। उन्नीसवां प्रश्न है आपका, प्रत्येक चरण में सोलह मात्राओं वाला सममात्रिक छंद कौन सा है? यानी कि किसी छंद के चार चरण होते हैं, उस चारों चरण में आपकी सोलह सोलह मात्राएं होंगी, वो कौन सा होता है? वो चौपाई होता है। ऑप्शन दो आपका यहाँ पे सही है। आज के वीडियो का लास्ट प्रश्न देखिए। प्रश्न है कि मैं नीर भरी दुख की बदली में रस बताइए। ये जो लाइन है आपको बताना है कि इसमें कौन सा रस है। मैं नीर भरी दुख की बदली, तो आप देख रहे हैं दुख को दिखा रहा है, करुण रस को दिखा रहा है, तो ऑप्शन दो आपका यहाँ पे सही है। तो फ्रेंड्स आज के लिए केवल इतना। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।